Hello, greetings to all of you. Welcome to What, Why and How. जैसा कि आप जानते हैं ये हमारा बहुत ही एक्सक्लूसिव यूट्यूब चैनल है जहां पर बच्चों हम बहुत ही इनोवेटिव तरीके से और बहुत शॉर्ट वीडियोस के माध्यम से बहुत कॉम्प्लेक्स टॉपिक्स को पढ़ाते हैं ताकि आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन में चार चांद लग सकें और आप फ्लाइंग कलर्स के साथ अपने एग्जाम को क्वालिफाई कर सकें। जैसा कि आप बच्चे जानते हैं कि मैं एक सीरीज चला रहा हूं इंडियाज के आर्सेनल की, जिसमें मैं भारतीय गनों के बारे में आपको पढ़ा चुका था। आज हम बात करेंगे इंडिया के फाइटर जेट्स के बारे में। चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। तो बच्चों अगर हम बात करते हैं भारतीय एयरक्राफ्ट्स के बारे में, फाइटर एयरक्राफ्ट्स को अगर आप देखेंगे ध्यान से तो भाई साहब ये देखिए, तो अगर जो लोग भारतीय सेना में फाइटर पायलट्स बनना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो सबसे ज्यादा जरूरी है। कहते ना बेटा कि ये जो हैं उन लोगों के लिए है जो हवा से बातें करना चाहते हैं। तो हेलो वॉरियर्स, याद रखिएगा आपको मालूम है कि इंडियन एयरफोर्स के बारे में आप जानते हैं कि ये दुनिया की फोर्थ लार्जेस्ट एयरफोर्स है, दुनिया की फोर्थ लार्जेस्ट एयरफोर्स है। और बेसिकली इसका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव क्या है, तो इसका बच्चों प्राइमरी ऑब्जेक्टिव है कि हमारे देश के एयर स्पेस को जो है उसे सिक्योर करना। और याद रखिएगा कि अगर युद्ध हो तो उस दौरान जो है हमें एरियल सपोर्ट प्रोवाइड करना, याद रखिएगा। वैसे मैं आपको बता दूं कि भारतीय एयरफोर्स का जो शुरुआत है, फाउंडेशन है, वो 8 अक्टूबर 1932 के दिन हुई थी, याद रखिएगा। और अब तक अगर आप देख सकते हैं तो हमारी इंडियन एयरफोर्स को करीब 83 इयर्स हो चुके हैं, जिसमें बहुत सारे फाइटर एयरक्राफ्ट्स जो हैं वो हमारी भारतीय सेना में इंट्रोड्यूस किए गए हैं। चलिए एयरक्राफ्ट्स के बारे में अगर बात करते हैं तो सबसे पहले बच्चों ये देखिए, एक लाइन को पढ़िए। <coughs> कहते हैं कभी आप लद्दाख जा रहे हो रास्ते में तो आपको एक साइन बोर्ड दिखाई देता है, what is a lifetime adventure to you is a daily routine for us. भाई साहब क्या बात है, मतलब कहते हैं ना ये होती है सेना का एटीट्यूड, ये होना चाहिए डिफेंस फोर्सेस का एटीट्यूड कि जो आपके लिए पूरे जीवन का एडवेंचर होता है वो हमारे लिए डेली का काम है। ये लद्दाख लेह हाईवे पर जो है एक साइन बोर्ड पर मैंने पढ़ा था, तो मैंने आप लोग के लिए इसे यहां पर डाल दिया है ताकि आपको पढ़कर भी मालूम हो कि सेना जो है किस तरह से अपने काम को करती है। तो अगर आप देख सकते हैं इंडियन एयरफोर्स का ये जो है बच्चों सिंबल है।
और इस वीडियो को एक बार देखिए भाई साहब, देखते हैं ना, इस वीडियो को देख करके भाई साहब आपके तो तन बदन में कहते हैं ना रश ऑफ एड्रेनलिन होना चाहिए भाई साहब। ये देखिए बेटा दुश्मनों का विनाश कैसे किया जा रहा है हमारे देश की एयरफोर्स द्वारा। ये एक पिक्चर देखिए बेटा, कितनी शानदार ये पिक्चर है। <clears throat> तो अगर अब हम बात करते हैं हमारे फाइटर जेट्स के बारे में, तो आप सबसे पहले देखेंगे एच ए एल का जो तेजस है। हालांकि मैं आपको बता दूं कि ये इंडिजिनसली डेवलप्ड है हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड द्वारा, लेकिन अभी तक इसे फाइनल ऑपरेशन क्लियरेंस भारत सरकार द्वारा नहीं मिला है, इसलिए अभी तक ये कहते हैं ना कि आसमान की ऊंचाइयों को नहीं छू पाया है। याद रखिएगा अक्टूबर 2015 में इंडियन एयरफोर्स ने 120, याद रखिएगा, हैज ऑर्डर्ड 120 तेजस मार्क 1A, याद रखिएगा। तो ये 120 ऑर्डर दिए थे इंडियन एयरफोर्स ने एचएएल को कि हमें 120 तेजस चाहिए, याद रखिएगा। और <clears throat> याद रखिएगा ये काफी अच्छे हमारे जो हैं, याद रखिएगा ये लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट है हमारा, याद रखिएगा। तो ये काफी अच्छा एयरक्राफ्ट है, याद रखिएगा। इसके अंदर याद रखिएगा अगर हम बात करते हैं कि इसके अंदर बहुत ही एडवांस्ड चीज़ों का इस्तेमाल किया जा सकता है। और इसके अंदर जो है याद रखिएगा कि 1000 किलो के जो हैं वज़न के जो हैं आप बेसिकली बेसिकली जो है इसका वज़न ज़्यादा था, इसीलिए अभी इसको 1000 किलो जो है काफ़ी कम किया गया है। इसके अंदर याद रखिएगा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर इक्विपमेंट है, bear better air to air capability है, एरियल रिफ्यूलिंग है और इम्प्रूव्ड ईज ऑफ मेंटेनेंस है। तो सबसे बड़ी खासियत यह है कि इसके अंदर भी जो है बच्चों आप जो है एरियल रिफ्यूलिंग करा सकते हैं और याद रखिएगा कि ये हवा में ही रिफ्यूलिंग कराई जा सकती है इसकी। और ये काफ़ी एडवांस्ड चीज़ों से लैस है, जिसमें हमारे इक्विपमेंट्स हो गए, जो कि हमारा जो आर्सेनल है, गोला बारूद है, उन सबको ये कैरी कर सकता है, बहुत सारी मिसाइलों को लेकर जा सकता है। प्लस इसके अंदर जो है बेटा 7.62 mm की राइफल भी लगी होती है अम्यूनिशन के तौर पर। सो काफ़ी एडवांस्ड ये एक फाइटर जेट है, लेकिन अभी तक भारतीय सेना ने इसे जो है फायरिंग <coughs> फाइनल ऑपरेशन क्लियरेंस नहीं दी है। तो देखते हैं, जल्दी ही उम्मीद करते हैं कि ये आपको आसमान की ऊंचाइयों पर उड़ता हुआ दिखाई देगा। उसके बाद अगर आप तेजस को देख सकते हैं, इस तरह से कुछ ये दिखाई देता है। इसका टॉप व्यू से हमने एक फोटो आपके लिए रखी है, याद रखिएगा। ये एच ए एल तेजस है, इंडिजिनसली बिल्ड है, भारत में है, याद रखिएगा। इसके बाद आप देख सकते हैं ये काफी अलग टाइप का आपको दिखेगा, याद रखिएगा। सेपेकैट जैगुआर के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। ये फ्रेंच जेट है, याद रखिएगा, फ्रांस से भारत ने खरीदा था।
और हालांकि अगर सबसे पहले बात बताऊं मैं आपको, ये एंग्लो फ्रेंच है इसलिए याद रखिएगा, सबसे पहली बार इसे जो है ब्रिटिश रॉयल एयरफोर्स ने इस्तेमाल किया था, याद रखिएगा। <laughs> ठीक है, लेकिन ये हमने जो है बच्चों फ्रांस से किया था, खरीदा था, याद रखिएगा। ये काफ़ी अच्छा, याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा फाइटर जेट है और आज भी हमारे देश में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो देख सकते हैं कि हमारा जो जैगुआर है वो इस तरह से जो है मिसाइल लॉन्च करता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो ये काफ़ी फेमस हमारे देश का जो है फाइटर जेट रह चुका है और अभी भी ये काफ़ी हद तक यूज़ में है। इसके बाद आप देख सकते हैं मिग 29, ये देखिएगा बेटा, मिग जो है ये जो सीरीज है ये बेसिकली रशियन जेट्स हैं, याद रखिएगा। ये मिग 29 जो है twin engine jet fighter aircraft है, याद रखिएगा। सो ट्विन इंजन है, इसके अंदर दो इंजन्स हैं और MiG 29 entered service with the Soviet air force in 1982। तो सबसे पहले ये सोवियत एयरफोर्स में 1982 में इंडक्ट किया गया था और India was the first international customer of MiG 29। <coughs> तो भारत सबसे पहला कस्टमर है जिसने मिग 29 खरीदा था। Indian air force placed an order for more than 50 MiG 29 in 1980 while the aircraft was still in its initial development phase. तो भारत ने याद रखिएगा 50 मिग 29 का ऑर्डर 1980 में दिया था। Since its induction in the Indian Air Force in 1985, the aircraft has undergone a series of modification with the addition of new avionics subsystem, turbofan engines and radars. तो 1985 में याद रखिएगा भारतीय एयरफोर्स में इसे इंडक्ट किया गया था। हालांकि उसके बाद ज़रूरतों को देखते हुए याद रखिएगा इसके अंदर बहुत सारे जो हैं मॉडिफिकेशन किए गए, नए एवियोनिक्स सब सिस्टम, टर्बोफैन इंजन्स और रडार्स वगैरह इसमें इंट्रोड्यूस किए गए। मिग 29 अगर आप देख सकते हैं इस तरह से आप देखेंगे ये ट्विन ट्विन जेट इंजन है, याद रखिएगा, काफी अच्छा प्लेन है ये भी। उसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो आप देख सकते हैं, ये देखिए भाई साहब मिराज, मिराज 2000 <laughs> ये भी काफी फेमस है, याद रखिएगा। डेसॉल्ट मिराज 2000 इसे कहा जाता है। ये basically French multi role single engine fourth generation jet fighter manufactured by Dassault Aviation है। तो बेसिकली अगर आप देखेंगे ये मल्टी रोल है, मतलब कई रोल्स में इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके बाद ये सिंगल इंजन होता है और फोर्थ जनरेशन जेट फाइटर है जो कि डेसॉल्ट एविएशन फ्रांस ने इसे मैन्युफैक्चर किया है, याद रखिएगा। और अगर हम बात करते हैं, it was designed in the late 1970s as a light weight fighter based on the Mirage 3 for the French Air Force. The Indian Air Force purchased 49 Mirage 2000 comprising of 42 single seater and 7 two seater in 1980s. So अगर आप देख सकते हैं बच्चों, तो मैंने इसमें जो फोटो डाली है इसमें आप देख सकते हैं कि ये ट्विन सीटर है। तो अगर इसमें जो है मैं आपको बता दूं कि 1980s में <coughs> भारत ने मिराज 2000 जो है ये फ्रांस से खरीदे थे। और याद रखिएगा बच्चों की इसमें हमने जो है 49 खरीदे, जिसमें 42 सिंगल सीटर थे और 7 टू सीटर्स खरीदे गए थे। टू सीटर्स इसलिए खरीदे जाते हैं ताकि वो जो है ट्रेनिंग के तौर पर भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं, याद रखिएगा। <coughs> ठीक है, उसके बाद 2004 में आप देखेंगे कि भारत सरकार ने दस मिराज 2000 और खरीदे थे जो कि काफ़ी जो कि काफ़ी एडवांस थे, याद रखिएगा। Avionics particularly on upgradation of radar, याद रखिएगा। तो Indian air force name the Mirage the Vajra, याद रखिएगा। इंडियन एयरफोर्स ने जो है मिराज को नाम दिया था, याद रखिएगा, वज्र के नाम से जाना जाता है। इस तरह से आप देख सकते हैं इसके टॉप व्यू को। और ये काफ़ी अच्छा प्लेन है जो हमारे देश में काफ़ी लंबे समय तक सेवाएं दे सकता है। इसके बाद आप देखिए भाई साहब, ये देखिए मिग 21 बाइसन, इसके बारे में आपने काफ़ी सुना होगा। मिग 21 बाइसन बहुत ही शानदार प्लेन है। देखिए आपने पिछले साल जब आपने सुना होगा बालाकोट एयर स्ट्राइक के बारे में आपने सुना होगा, और हमारे देश के विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान जो एलओसी के पार जाकर पाकिस्तान के साइड में गिर गए थे, क्रैश हो गया था प्लेन उनका मिग ट्वेंटी ट्वेंटी वन बाइसन, यही प्लेन था जो उड़ा रहे थे, याद रखिएगा। ये बेसिकली याद रखिएगा ये एक रशियन प्लेन है, सोवियत प्लेन है, याद रखिएगा। इसे जो है <coughs> पॉपुलरली निक नेम किया गया था बाला लाइका के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा। 1961 में इंडियन एयर एयरफोर्स ने, याद रखिएगा, इसे खरीदा था, याद रखिएगा 1961 में, तो काफ़ी पुराना है। और अब तो मालूम ही है, आपको मालूम है कि ये जो है आउट ऑफ सर्विस हो ही रहे हैं धीरे धीरे, अब ऑलमोस्ट ख़त्म हो गए हैं, याद रखिएगा। तो धीरे धीरे ऑलमोस्ट ये अब ख़त्म की ही कगार पर है मिग 21 बाइसन। लेकिन ये एक बहुत ही अच्छा फाइटर प्लेन है जो हमारी भारतीय सेना द्वारा इस्तेमाल किया जाता था, इंडियन एयरफोर्स द्वारा। ये देख सकते हैं, आ, ये उसका एक वर्जन है जो वहाँ पे खड़ा हुआ है टोलोलिंग के पहाड़ियों के पास, आप देख सकते हैं कारगिल वाले एरिया में। इसके बाद आप ये देखिए, ये बहुत ही एडवांस्ड फाइटर प्लेन है, इसे सुखोई 30 MKI कहा जाता है, बहुत ही फेमस है, याद रखिएगा। और ये बेसिकली ट्विन जेट है, दो जेट्स, दो इसके अंदर बेटा जो है इंजन्स होते हैं, और मल्टी रोल फाइटर प्लेन्स है, याद रखिएगा। सुखोई 30 MKI याद रखिएगा। ये रशियन है, याद रखिएगा, लेकिन build by under licence by Indian India's Hindustan Aeronautics Limited, याद रखिएगा। सो है तो रशियन लेकिन भारत में बना हुआ है और HAL ने भारत में इसे बनाया है, याद रखिएगा। तो अब variant of Sukhoi 30 is a heavy all weather long range fighter, याद रखिएगा ऑल वेदर है, किसी भी वेदर में उड़ सकता है। उसके साथ ये ये लॉन्ग रेंज है, याद रखिएगा। इंडियन एयरफोर्स के साथ ये लेट 2000 के जो है <laughs> दशक में इंट्रोड्यूस किया गया था। इस तरह से अगर आप देख सकते हैं तो ये एक रशियन प्लेन है, याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा है और याद रखिएगा काफ़ी अच्छा है। सुखोई 30 MKI अभी भी हमारे देश में यूज़ में चलता है। और उसके बाद आप देख सकते हैं आज के समय में भाई साहब, इसको देखकर तो मेरा दिल खुश हो जाता है। इसकी आप लुक्स को देखिए भाई साहब, इसका लुक इतना ज़्यादा अच्छा है। रफेल फाइटर जेट्स के बारे में आपने सुना होगा, ये ट्विन जेट फाइटर एयरक्राफ्ट है, याद रखिएगा। तो दो इंजन्स हैं इसके अंदर रफेल फाइटर्स के अंदर, और अभी रिसेंटली इसे जो है आपको मालूम ही है कि करीब साठ हज़ार करोड़ की डील पर इसे खरीदा गया। हालांकि ये काफ़ी महंगा है, एक एयरक्राफ्ट की कीमत करीब साढ़े सोलह सौ करोड़ रुपए है, याद रखिएगा। ये हमने फ्रांस से ख़रीदा है रिसेंटली और इसके अंदर बहुत सारे एडवांस चीज़ें हैं, जैसे ये एयर टू एयर रिफ्यूलिंग कर सकता है, बहुत रिमोटली जो है जो है ऑपरेट कर सकता है, लेज़र गाइडेड मिसाइल्स हैं इसके अंदर, और ये बेसिकली जो है 2222 किलोमीटर्स की टॉप स्पीड पर चल सकता है और 50,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ सकता है, याद रखिएगा। आ, याद रखिएगा ये 3700 किलोमीटर्स तक उड़ सकता है और इसे मिड एयर में रिफ्यूलिंग भी कराई जा सकती है, याद रखिएगा। ये काफ़ी खूबसूरत प्लेन है, याद रखिएगा। अभी हमारे देश की सेना में जब से इसे इंट्रोड्यूस किया गया है, दुश्मन काफ़ी परेशान हैं चाइना और पाकिस्तान जैसे, और इसके ऊपर काफ़ी सारी प्रतिक्रियाएं भी कर चुके हैं। तो भारतीय सेना को बहुत ही, भारतीय एयरफोर्स को बहुत ही एडवांस्ड ये फाइटर जेट है जो अभी रिसेंटली हमने खरीदा है। हालांकि हमने 36 का 36 फाइटर जेट्स का ऑर्डर दिया है, हालांकि अभी हमें पाँच ही डिलीवर हुए हैं। अगले तीन साल में हमें जो है बाकी के जो 31 जेट्स हैं वो भी फ्रांस द्वारा दे दिए जाएंगे। सो ये डेसॉल्ट एविएशन द्वारा बनाया गया French multi role fighter jet है जिसका नाम है रफेल्स, जो कि अभी काफ़ी न्यूज़ में था, चर्चा में आपने सुना होगा इसके बारे में। ठीक है बच्चों, सो याद रखिएगा, एक तो उम्मीद करता हूं कि आपको हमारी फाइटर जेट्स की क्लास अच्छी लगी होगी। ठीक है बच्चों, सो अगर आप हमारे साथ डिफेंस एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं तो crack CDS, AFCAT, CAPF with India's largest learning platform Unacademy. यहां पर आपको डेली लाइफ क्लासेस मिलती हैं, स्ट्रक्चर्ड सेशन प्लान मिलता है, अनलिमिटेड प्रैक्टिस मिलती है, Unlimited Access मिलता है, इंडिया के top educators मिलते हैं, डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग sessions मिलते हैं। इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको सबसे पहले Unacademy की लर्निंग ऐप को <clears throat> डाउनलोड करना होगा, ताकि याद रखिएगा ये मैंडेटरी ऐप है सभी लोगों के लिए जो भारत में एग्जाम की तैयारी करते हैं। वैसे बच्चों मैं आपको बता दूं कि Unacademy 30 से ज्यादा कैटेगरीज में सर्विसेज प्रोवाइड करता है। आप हमारे साथ किसी भी कैटेगरी में जुड़ सकते हैं। अगर आप डिफेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे Subscription ले सकते हैं एक महीने, तीन महीने, छह महीने, बारह महीने और चौबीस महीने। तो इस तरह के Subscription है। बेसिकली मैं आपको बता दूं कि एक महीने और तीन महीने के Subscription बेसिकली रिवीजन Subscription है। आपके लिए बेस्ट Subscription जो सबसे किफायती है, सबसे सस्ता है, वो है बच्चों बारह महीने का Subscription और चौबीस महीने का Subscription. कारण यह है, मैं आपको बता दूं बच्चों कि साल में डिफेंस के बहुत सारे एग्जाम होते हैं, जिसमें आपको याद रखिएगा साल भर में अगर आप देखें तो दो बार सीडीएस होता है, दो बार एफकैट होता है, दो बार आईनेट होता है, एक बार टेरिटोरियल आर्मी है, एक बार सीएपीएफ है, एक बार आपका जो है आपको कई बार एसएसबी देनी पड़ सकती है। तो इन सब कामों में एक साल या उससे ज्यादा का समय लग सकता है। अगर आप ग्रेजुएशन में नए हैं और आपको लगता है कि आपको धीरे धीरे एग्जाम की तैयारी करनी है तो आप दो साल का भी Subscription ले सकते हैं, वो भी इतनी कम फीस में। आप देख सकते हैं बारह महीने का Subscription.
आपको सात हजार नौ सौ रुपए में और बाईस चौबीस महीने का Subscription आपको ग्यारह हजार पांच सौ रुपए में मिलता है। लेकिन इसके लिए आपको क्या करना होगा, मेरा रेफरल कोड क्यू ए लाइव का इस्तेमाल करना होगा बच्चों, ताकि आपको दस परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल सके। इस फीस में याद रखिएगा आपको पूरे रिटन एग्जाम की तैयारी कराई जाएगी, पूरा एसएसबी की तैयारी कराई जाएगी, पूरा टेस्ट सीरीज पढ़ाया जाएगा और उसके साथ साथ आपको जो है इंडिया के टॉप एजुकेटर्स मिलेंगे। जी हां, you name it, we have it. All the top educators in the country are on Unacademy. ठीक है, तो see you in the class. Thank you so much आज की क्लास आने के लिए। Till then do take care of yourselves and जय हिंद।